इस लेक्चर में Karewa के बारे में डिस्कस करेंगे। ये प्रीलिम और जीएस पेपर वन ज्योग्राफी के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एस लगा है इसके पीछे, मतलब प्लूरल फॉर्म में लिखा हुआ है, बहुवचन में, वैसे है Karewa। क्यों है रिसेंटली न्यूज में और क्या है इसकी इंपॉर्टेंस, क्या है ये सारा जानेंगे इसमें। डेवलपमेंट के नाम पे, विकास के नाम पे कश्मीर में है ये Karewa डिपॉजिट। ये कुछ फर्टाइल एलुवियल सॉइल के डिपॉजिट हैं। जैसे मान लो भाई साहब ये भूमि है, यहाँ पे बर्फ़ से जो ग्लेशियर हैं वहाँ से पिघल के साथ साथ कुछ मटेरियल आ गए, मटेरियल डिपॉजिट और कुछ मिनरल्स, मान लो खनिज पदार्थ वगैरह, या उनसे मिट्टी बन गई यहाँ पे। तो ये जो मिट्टी बनी है, डिपॉजिट बने हैं, जो यहाँ पे जमा हुआ है मटेरियल वगैरह, ये बहुत ही फर्टाइल सॉइल बनाता है यहाँ पे, बहुत ही उपजाऊ भूमि, समझ रहे हो। और ये जो डिपॉजिट जमा हुए हैं उन्हीं को बोलते हैं Karewa। या ये भूमि है जो डिपॉजिट के कारण जो जमीन बनी है, मिट्टी बनी है, सॉइल बनी है, उसको भी Karewa कह देते हैं। या फिर जो ये लैंड ऊपर उठ गई है इसकी वजह से यहाँ डिपॉजिट हुए, मान लो भाई साहब पहले ये भूमि थी, यहाँ पे डिपॉजिट जमा होते गए, जमा होते गए, होते गए, होते गए, मान लो ये इतना ऊपर उठ गई, तो ये टेबल लैंड सी हो गई, एक तरह से टेबल बन गई मेज। तो ये भूमि भी क्या हो गई, Karewa। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, Karewa है क्या। डिपॉजिट जमा हुए, डिपॉजिट जमा होने की वजह से यहाँ पे मटेरियल, मिनरल, खनिज पदार्थ आए, जिनकी वजह से सॉइल, मिट्टी उपजाऊ बनी, फर्टाइल बनी, और यहाँ एक भूमि ऊंची हो गई, टेबल लैंड बन गई, समझ रहे हो। तो Karewa क्या है, भूमि भी के सॉइल के लिए भी यूज कर सकते हो, डिपॉजिट एलुवियल सॉइल डिपॉजिट भी यूज कर सकते हो, डिपॉजिट है, या फिर मिट्टी या टेबल लैंड, समझ रहे हो। तो अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए क्योंकि जो जहाँ पे Karewa सॉइल है ना, ये मिट्टी है, इसको डिस्ट्रॉय किया जा रहा है क्योंकि इस ज़मीन को यूज किया जा रहा है कंस्ट्रक्शन के लिए। यहाँ पे डेवलपमेंट के नाम पे बहुत सारी बिल्डिंग वगैरह बनाई जा रही हैं, लेकिन ये जो मिट्टी है ना Karewa सॉइल, ये एग्रीकल्चर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कृषि के लिए और आर्कोलॉजिकल के लिए भी ये इंपॉर्टेंस है इसकी। तो क्या है Karewa और डिटेल में पढ़ते हैं। देखो कश्मीरी डायलेक्ट में, डायलेक्ट का मतलब होता है छोटे प्लेस पे बोले जाने वाली बोली जिसकी कोई लिपि ना हो, यानी कि जिसकी कोई स्क्रिप्ट ना हो, लिपि ना हो। जैसे हिंदी की स्क्रिप्ट लिपि क्या है, देवनागरी, ए आ अनार, ये जो क्या है देवनागरी। जैसे आपकी इंग्लिश में लिखते हो A B C D alpha क्या है, अल्फ़ाबेट क्या है, ये है लिपि स्क्रिप्ट, रोमन, रोमन स्क्रिप्ट। तो ऐसे डायलेक्ट की कोई लिपि नहीं होती, देवनागरी नहीं होती, छोटे लेवल पे बोला जाता है, एस्टेब्लिश लैंग्वेज नहीं होती कोई, समझ रहे हो। जैसे मान लो हरियाणा में हरियाणवी बोली जाती है, वो भाई साहब कोई लैंग्वेज नहीं है, सिर्फ बोली है, डायलेक्ट है, समझ रहे हो। ऐसी कश्मीरी डायलेक्ट की बात करें तो Karewa को यहाँ पे Karewa जो है उस एक एलिवेटेड टेबल लैंड जो बन गई है, जो भूमि उठ गई है डिपॉजिट की वजह से, जैसा हमने ऊपर एग्जाम्पल देखा, उसी को Karewa बोलते हैं, उस भूमि को Karewa बोलते हैं, उठी हुई टेबल लैंड को, एलिवेटेड टेबल लैंड को। पहली बार ये टर्म यूज की गई थी जो Karewa, ये गॉडविन ऑस्टिन ने यूज की थी 1859 में, उसके बाद लिडेकर ने 1878 में यूज की थी। यहाँ पे कुछ अनकंसोलिडेटेड सेमी कंसोलिडेटेड सैंड था, मतलब यहाँ पे कुछ मिट्टी थी, रेत था जो बिखरा हुआ है, अनकंसोलिडेटेड मतलब बिखरा हुआ, इकट्ठा नहीं है या थोड़ा बहुत इकट्ठा है, कंकड़ पत्थर से है, उनके लिए ये टर्म यूज की थी। कश्मीरी लैंग्वेज में लोकल टर्म में इसे और नाम से भी जानते हैं जिसका नाम है वुद्र। Karewa बोल लो या वुद्र बोल लो, तो ये एक टर्म आपको याद रखनी है, प्रीलिम्स में मैच द फॉलोइंग में पूछ लेगा वुद्र कहाँ पे क्या है, समझ रहे हो। तो ये Karewa क्या है, थिक डिपॉजिट है। थिक डिपॉजिट मतलब ये डिपॉजिट, थिक का मतलब गहरा, गहरा ये डिपॉजिट हो रखा है क्ले मटेरियल का जो मोरेन से एम्बेडेड है। और मोरेन्स क्या है, देखो भाई साहब ये ग्लेशियर्स है, यहाँ पे पहाड़ जैसे बने हुए हैं, बर्फ जमी हुई है कश्मीर में, तो बर्फ पिघल के आती है ना, ग्लेशियर के पिघलने से जो भी मान लो लैंड फॉर्म बना, जो भी लैंड फॉर्म बना, इससे कुछ डिपॉजिट हुए मटेरियल और लैंड फॉर्म बना, वही है मोरेन्स। समझ गए मोरेन्स क्या है, यानी कि डिपॉजिट बाय ग्लेशियर्स, बर्फ के पिघलने से जो जमा हुआ डिपॉजिट है, मटेरियल है, वही है मोरेन्स। जो लैंड फॉर्म बना है वही है मोरेन्स। तो ये मोरेन्स के पास ये डिपॉजिट जमा हो रखे हैं Karewa के, और ये अनकंसोलिडेटेड लेकुस्ट्राइन डिपॉजिट है। लेकुस्ट्राइन का क्या मतलब है, इसका मतलब है झील से, लेक, लेक मतलब झील से, यानी कि झील के पास जमा हो गई ये। देखो भाई साहब कोई भी चीज़ ऐसा तो है नहीं, मान लो एक ये ज़मीन इतनी ऊंची है और ये इतनी नीची है, अब ऐसा तो नहीं है यहाँ से ये इस ऊंचाई पे जाके कोई जमा हो जाएगी, कोई भी होगी ग्रेविटी खींचती है ना, ऊंचाई से नीचे की तरफ आएगी, तो झील जैसे बनी हुई है तो झील में जमा होते गए डिपॉजिट, अब यहाँ जमा होते गए होते गए होते गए, ये और ऊंचा होता गया, ये टेबल लैंड बन गया, समझ रहे हो। ऐसे ही ये लेकुस्ट्राइन डिपॉजिट हैं, झील में जमा हुए थे डिपॉजिट और यहाँ पे इन्होंने फर्टाइल लैंड बना ली। तो ये कैसे बनी थी, यहाँ पे कश्मीर वैली भी एक कश्मीर घाटी, ये कश्मीर घाटी कैसे बनी थी, पहले तो आपको लोकेशन पता होनी चाहिए कि कश्मीर वैली घाटी कहाँ पे है। ग्रेट हिमालय और पीर पंजाल रेंज के बीच में, पीर पंजाल की जो पहाड़ियाँ हैं और ग्रेट हिमालय हैं जो वो पहाड़ियाँ उनके बीच में। ये देखो भाई साहब अपना हिंदुस्तान का सिर जम्मू कश्मीर, ये काराकोरम की पहाड़ी है, काराकोरम रेंज, इस पे सबसे ऊंचा पीक है जो चोटी के टू, के टू बोलते हैं इसको। फिर ये आपका ये यहाँ पे एक और पहाड़ी है ये वाली, आगे जाके ये कैलाश रेंज भी है जो तिब्बत में पड़ती है। फिर ये देखो आपकी ये पहाड़ी है यहाँ पे एक, फिर एक और पहाड़ी आती है यहाँ पे ये वाली, फिर ये और ये छोटी छोटी पहाड़ी। अब इनके नाम सुनो आप, हम बात कर रहे हैं कश्मीर वैली की। जो ये वाली पहाड़ी है ना, ये है ग्रेट हिमालयाज, ग्रेट हिमालयाज। और इससे ऊपर वाली जो ये पहाड़ी है लद्दाख काराकोरम वाली, समझ रहे हो, लद्दाख काराकोरम और ये जास्कर ये वाली यहाँ पे, लद्दाख काराकोरम और ये कैलाश वाली, ये सब, ये ट्रांस हिमालय में आती हैं। ये हिमालयाज का पार्ट नहीं है, बल्कि किसका है? ट्रांस हिमालयाज का। और इसके बाद आता है ग्रेट हिमालय, फिर मिडल हिमालय, फिर आपका आउटर हिमालय, शिवालिक हिमालय। ये हैं हिमालय के पार्ट, जो हिमालय की पहाड़ियाँ हैं। तो ये कश्मीर वैली कहाँ जिसकी बात कर रहे हैं हम? ग्रेट हिमालय और पीर पंजाल रेंज के बीच में, ये वाला जो क्रॉस लगा ये यहाँ पे है भाई साहब, ये ये याद रखना आपको इनकी लोकेशन। सारी की सारी जो कश्मीर वैली है वो एक पहले झील हुआ करती थी, पहले झील बनी, झील बनी, झील के बाद अब यहाँ पे ग्लेशियल डिपॉजिट हुआ, बर्फ़ के पिघलने से यहाँ पे कुछ डिपॉजिट जमा होते गए, मटेरियल वगैरह। अब ये इकट्ठा होते गए इस झील में, एक्यूमुलेटेड होते गए। अब ये जमा होते गए, ये लार्ज लेकुस्ट्राइन प्लेन बन गया। लेकुस्ट्राइन का मतलब क्या होता है कि झील, झील का प्लेन बन गया। पहले झील थी, डिपॉजिट जमा होते गए, ये प्लेन बन गया ऊपर, ये मैदान बन गया, मतलब समतल मैदान बन गया। बाद में क्या हुआ, यहाँ पे जो पानी था, क्योंकि बर्फ पिघलने के बाद तो पानी भी आएगा मटेरियल के साथ, पानी भी आया। अब वो पानी यहाँ से ड्रेन अवे हो गया, पानी यहाँ से ख़त्म हो गया, पानी ख़त्म हो गया, लेकिन ये जो अनकंसोलिडेटेड डिपॉजिट थे वो तो यहीं रह गए ना, जो झील में आए थे डिपॉजिट वगैरह, मिनरल्स वगैरह, फर्टाइल सॉइल जिन्होंने बनाई थी, अब ये पानी तो ड्रेन हो गया, यहाँ से पानी निकल गया, अब ये डिपॉजिट बच, बच गए। अब डिपॉजिट की वजह से यहाँ पे करेवा फॉर्मेशन बन गई, यानी कि करेवा लैंड बन गई, करेवा लैंड बन गई। तो करेवा कैसे बनी, पूरा प्रोसेस समझ लिया। अब करेगा, करेवा की सिग्निफिकेंस क्या है, इंपॉर्टेंस, इकोनॉमिक, आर्थिक इंपॉर्टेंस क्या है इसकी। कर, जो करेवा डिपॉजिट है देखो ये, इसमें डिफरेंट सॉइल और सेडिमेंट्स हैं, कई सारी सॉइल हैं इसमें जो फर्टाइल हैं, उपजाऊ भूमि है, और सेडिमेंट्स हैं इसमें, सेडिमेंट्स मतलब डिपॉजिट वही जो इसमें जमा हुए हैं मटेरियल वगैरह, जैसे sand, clay, silt, shale, lignite, ये सब कुछ है इसमें। इसलिए ये एग्रीकल्चर के लिए और हॉर्टिकल्चर के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, इंपॉर्टेंट है ये कृषि करने के लिए। और हॉर्टिकल्चर मतलब फ्लावर, मतलब फ्लावर आपके फूल, सब्जियां, वेजिटेबल उगाने का जो प्रोसेस है उसी को बोलते हैं हॉर्टिकल्चर। तो इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ साथ देखो यहाँ पे ये जैफ्रॉन की कल्टीवेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। जैफ्रॉन देखो कश्मीर वैली में सेफ्रॉन की ही लोकल वैरायटी को बोलते हैं जैफ्रॉन। और सेफ्रॉन क्या होता है आपको पता है, सेफ्रॉन क्या है, केसर। केसर वही है भाई साहब जो मिठाई वगैरह में यूज होता है, जलेबी में डालते हैं या आपका दूध में डाल के भी पीते हैं उसे केसर, वही वाले केसर की बात कर रहे हैं। कश्मीर में होता है ये केसर, उसकी वैरायटी को जैफ्रॉन बोलते हैं। और ये करेवा जो फॉर्मेशन है, मिट्टी है, इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है करेवा ये मिट्टी सेफ्रॉन के लिए। लेकिन सेफ्रॉन की यहाँ पे वैरायटी को कश्मीर वैली में बोलते हैं जैफ्रॉन। साथ साथ यहाँ इस मिट्टी में और भी कल्टीवेशन हो सकती है, जैसे एलमंड की, बादाम की, वालनट की, जो होते हैं ना आपके वालनट, अखरोट वगैरह, एप्पल जानती हो आप, सेब, ऑर्चर्ड, ऑर्चर्ड जो फूल पत्ती होते हैं ना रंग बिरंगे, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है करेवा फॉर्मेशन। तो यही था इसके बारे में।